नेक्स्ट क्वेश्चन 2015 का सवाल है। Question says two vessels separately contain, uh, contain two ideal gases A and B at the same temperature. The pressure of, uh, A being twice that of B. Under such, uh, condition, density of A is found to be one and a half times density of B. Uh, सवाल है ratio of the molecular weight of A and B क्या होएगा? ऑप्शन है two, one by two, two by three या फिर, uh, थ्री बाई फोर। अगेन, uh, सवाल सिंपल है। अगर इसको हम, uh, अच्छा पहले सिचुएशन बना लेते हैं कि ये आपका कंटेनर ए है, ये आपका कंटेनर बी है, राइट। दोनों का टेम्परेचर आपका टी नॉट है, इसका भी टेम्परेचर टी नॉट है, और अपने को यहाँ दिया हुआ है कि प्रेशर ए का बी से ट्वाइस है, तो इसको आप लिख लो पी नॉट, इसको आप लिख लो टू पी नॉट। और डेंसिटी जो हमने देखा वहाँ पे under the condition density of A is found to be one and half times, तो इसकी डेंसिटी अगर रो है, रो नॉट, इसकी डेंसिटी हो गई आपकी, अ, थ्री बाई टू रो नॉट, ये आपकी इसकी डेंसिटी हो गई, ठीक है। अब अपने को बताना है कि यहाँ पे दोनों का रेशियो ऑफ मॉलिक्यूलर वेट क्या होएगा। नाउ इसको हम आइडियल गैस इक्वेशन से चालू करते हैं। P V is equal to N R T लिखते हैं, which implies N will be equal to P V divided by R T, ये आपका हो जाएगा। Uh, अच्छा, इसी को अगर हमें डेंसिटी की टर्म में लिखना हो तो यहाँ पे, uh, नंबर ऑफ मोल जो है इसको आप लिखोगे मास डिवाइडेड बाय आपका molar mass, alright. So which implies आपका मोलर मास, uh, जो है, uh, molar mass, molar mass, uh, will be equal to, ये जो मोलर मास आएगा ये आपकी वैल्यू हो जाएगी, इन दोनों को हम इक्वेट कर रहे हैं तो मोलर मास इधर लेके आते हैं, ये हो जाएगा mass, uh, multiplied by R T divided by यहाँ पे पी, यहाँ पे वी, और ये टर्म आपकी डेंसिटी की बन जाती है। तो आपका जो मोलर मास एम है उसको आप लिख सकते हैं density multiplied by R T by P, alright. अगर तो फॉर्मूला आपको ऑलरेडी, uh, पता है तो डायरेक्ट यहाँ से आप चालू कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ए और बी के बीच में हमें रेशो बताना है, तो सिंपल सा काम हो गया आपका M A divided by M B, ये जो आ जाएगा इसको आप लिखेंगे rho A divided by rho B, directly proportional है, आर तो अपना यूनिवर्सल कांस्टेंट है, multiplied by T A divided by T B, multiplied by, inversely proportional है प्रेशर के, सो ये आ जाएगा P A divided by P B. Now इस केस में, uh, डेटा अपने को दे रखा है, दोनों का टेम्परेचर बराबर है तो ये टर्म उड़ जाएगी आपकी। So M A divided by M B का जो रेशो आएगा वो आएगा रो ए, रो ए अपने को दिया हुआ है three by two, rho A by rho B करेंगे थ्री बाई टू आ जाएगा, मल्टीप्लाइड बाय ये टेम्परेचर का रेशो वन है, और प्रेशर का इन्वर्स रेशो करना है तो प्रेशर का इन्वर्स रेशो मतलब ये हो गया आपका वन बाय टू। सो इसके बेसिस पे अपना आंसर, अ, थ्री बाय फोर हो जाएगा। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि option number D three by four would be the right choice.